हेलो दोस्तों, मैं हूँ प्रियंका, आपको स्वागत करती हूँ मैं अपने चैनल DP'S LIFECAPTURED की फूड ब्लॉग में। आज हम बनाने वाले हैं eggless caramel bread pudding. वैसे तो ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, और आप इसे झटपट बना भी सकते हैं। कोई भी अगर गेस्ट आ जाए या फिर बिगिनर से ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा घर में। तो लेट्स गो। तो इसके लिए हमें चाहिए bread, sugar, milk, custard powder और बटर। सबसे पहले हम एक मोल्ड को बटर से अच्छे से ग्रीस करेंगे। ये सिक्स इंच का टिफ़िन है, आप चाहे तो कोई भी मोल्ड ले सकते हैं या फिर जो आपके पास अवेलेबल हो वो ले सकते हैं। ये अच्छे से ग्रीस हो गया। अभी गैस पे एक पैन बिठाएँगे और इसमें four to five tablespoon sugar add करेंगे कैरमलाइज्ड होने के लिए। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और ब्राउन होने तक कुक करेंगे। इसको मीडियम फ्लेम में ही कुक करना है और धीरे-धीरे ये कैरमलाइज होता जाएगा। अभी हम ये इसको ट्रांसफ़र करेंगे ग्रीस किया हुआ कंटेनर में। इससे ज़्यादा शुगर को ओवर कुक नहीं करना है, नहीं तो शुगर का टेस्ट कड़वा हो जाएगा और खाने में बिल्कुल टेस्ट नहीं लगेगा। अभी टिफ़िन को अच्छे से, टिफ़िन में जो कैरमलाइज शुगर है उसको अच्छे से स्प्रेड करेंगे ताकि चारों ओर फैल जाए। अभी मैंने सेम पैन में दो कप दूध डाला है। अभी हमें पुडिंग बनाने के लिए दो कप दूध चाहिए। इसको अच्छे से बॉईल होने देंगे। तब तक हम ब्रेड की जो साइड्स होती है, मैंने चार ब्रेड लिया है, उसकी जो साइड्स है मैं उसको रिमूव कर दूँगी। आप चाहे तो रख भी सकते हैं। मैं इसको रिमूव कर रही हूँ ताकि एक स्मूथ टेक्सचर आए। और इसको छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे, या आप चाहे तो इसको मिक्सी में पीस भी सकते हैं। ये अच्छा सा पाउडर कंसिस्टेंसी आ जाएगा। अभी गर्म दूध में हम अपने स्वाद के अनुसार शुगर ऐड करेंगे। आप चाहे तो कम या ज़्यादा कर सकते हैं, मैं थोड़ा सा ज़्यादा ही करूँगी। अभी ये जो वनीला पाउडर है, custard powder, इसमें हम गर्म दूध डाल के इसको मिक्स करेंगे और दूध में धीरे-धीरे इसको मिक्स करते जाएँगे। याद रहे इसमें लम्स नहीं आना चाहिए। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे।
वो भी स्लो फ्लेम में। और अभी हम इसमें जो मैंने ब्रेड को क्रम किया था, उसको ऐड करेंगे। हाफ़ हाफ़ पार्ट में ऐड करेंगे। एक साथ मत, पूरा ऐड नहीं करना है हमें। थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे और मिक्स करते जाएँगे। क्योंकि अगर इसमें ब्रेड डालने के बाद लम्प्स रहता भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा। हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और जो बाकी बचा हुआ हमारा ब्रेड है, इसको हम डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस के फ्लेम को लो ही रखना है, इसको मीडियम या हाई नहीं करना है। अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको हमें तब तक कुक करना है जब तक ये हमारा जो टेक्सचर है ब्रेड का, ये अच्छे से थिक ना हो जाए। हमें ज़्यादा थिक भी नहीं चाहिए। ऐसी कंसिस्टेंसी में जब आ जाए तो हमारा पुडिंग अभी रेडी हो गया है। अभी हम ब्रेड के मिक्सचर को जो हमारा कंटेनर है इसमें पोर करेंगे। इसको बिल्कुल भी ठंडा नहीं होने देना है। आपको फ़ौरन ही उसको पोर करना है कंटेनर में। और थोड़ा सा हम इसको सेप दे देंगे अच्छे से। अभी एक कढ़ाई में एक कप पानी डालेंगे और आपके पास जो भी स्टैंड हो या प्लेट हो, अब उसमें रखेंगे। मैंने प्लेट रखा है और हमारा जो कंटेनर है उसको रख देंगे और लीड लगा देंगे करीबन 20 से 25 मिनट के लिए। 25 मिनट के बाद चेक करेंगे और इसके साइड्स को रिमूव करेंगे। आप चाहे तो इसको फ्रीज़र में रख सकते हैं निकालने के बाद। मैंने दो घंटे के लिए फ्रीज़र में रख दिया था क्योंकि ये ठंडा अच्छा लगता है और किसी किसी को अगर ठंडा पसंद नहीं है तो वो गर्मा गर्म तो नहीं बोलूँगी, थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो खाएँगे अच्छा लगेगा। लेकिन मैंने दो घंटे के लिए इसको फ्रीज़र में सेट किया था, सेट होने के लिए छोड़ दिया था। उसको ऐसे ही डैप करेंगे। तो देखिए ये हमारा पुडिंग निकल गया है। वाह, देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। ये खाने में भी बहुत टेस्टी होता है फ्रेंड्स, एक बार आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा घर में।
तो फ्रेंड्स ये देखिए अभी कट कर रही हूँ मैं और ये देखिए लग रहा है ना बहुत टेस्टी। तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाइए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए और भी मज़ेदार रेसिपी देखने के लिए। Thank you.